दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास micromax in 2b है या कोई और मॉडल है micromax का, तो यहाँ पे आप कैमरा वाटरमार्क को कैसे रिमूव कर सकते हैं अपने मोबाइल से। अगर आप कोई फ़ोटो लेते हैं तो यहाँ पे फ़ोटो खींचने के साथ ही वाटरमार्क आ जाता है। मैं आपको दिखा देती हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे हर एक फ़ोटो के नीचे कॉर्नर पे इन 2b लिखा हुआ है, ये वाटरमार्क है, है ना। तो यहाँ पे ये वाटरमार्क कैसे रिमूव करना है, चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे बैक चले जाएंगे और कैमरा ओपन कर लेंगे। कैमरा ओपन करने के बाद यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको वाटरमार्क का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये जो ऐड लोगो वाटरमार्क है ना, ये वाला ऑप्शन, इसको आप ऑफ कर देंगे। और ये अगर टाइम वाला वाटरमार्क आ रहा है तो इसको भी आपको ऑफ रखना है। तो ये दो ऑप्शन आपको ऑफ रखने हैं वाटरमार्क के। तब यहाँ पे आप कोई भी फ़ोटो खींचेंगे तो यहाँ पे क्लिक करके देखेंगे कि वाटरमार्क नहीं आ रहा है कोने पे। पूरी क्लियर फ़ोटो है। और पिछली वीडियो, पिछली फ़ोटो मैं आपको दिखा देती हूँ। पिछली फ़ोटो में आपको वाटरमार्क मिलता है, ये रहा। अब वाटरमार्क नहीं मिलेगा। तो इस टाइप से रिमूव कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।